हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे ESP-W vs ITA-W full stats plus info, यानी कि Spain women versus Italy women के बीच जो मैच नंबर वन खेला जाना है ग्यारह नवंबर को। ये मैच जो है दोपहर बारह बजे से स्टार्ट हो जाएगी। ये WOMEN'S T20 PENTANGULAR SERIES चल रही है, यानी कि चार देश जो है इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। वेन्यू जो रहेगा डीजर स्पेट स्प्रिंग क्रिकेट ग्राउंड अल्मेरिया का रहेगा, जो कि स्पेन में है। तो ये स्पेन का होम ग्राउंड है। बट आपको ये बता देना चाहता हूँ मैं कि यहाँ पे जो अभी कुछ दिन पहले ही आपने देखी थी ये जो सीरीज़ थी स्पेन, इटली और I think कि और एक कोई कंट्री थी, तीन कंट्री जो है यहाँ पे जो पार्टिसिपेट की थी, सेम पिच में मैच मैचेस हो रहे थे। यहाँ पे क्या देखने मिला था आप देखे होंगे, मैंने पहले वीडियो में भी जब वो वाली सीरीज़ मैंने कवर की थी तो वहाँ पे स्पिन को पूरा हेल्प था। तो इस पिच में भी आपको पूरा जो है वोमेन के मैचेस में भी पूरा और रन बनाने में थोड़ा सा मुश्किल आ रही थी, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। पिच में पूरा फुल सपोर्ट है स्पिन को, फास्टर को भी सपोर्ट है, बट ज़्यादातर स्पिन में है। तो स्पिन वैसे आपको दोनों टीम में जो है एक से दो ही स्पिनर आपको दिखेंगे, ज़्यादा नहीं है। तो आप स्पिन को सीबीसी भी करके चलेंगे। एवरेज स्कोर वोमेंस मैचेस है तो I think कि हंड्रेड के आसपास ही होने चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जो है रन बनाना थोड़ा सा मुश्किल है। जो अपडेट रहेगी वो अपडेट के लिए आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम का लिंक आपको मिल जाएगा हमारे डिस्क्रिप्शन में और टॉप के कमेंट में। देखिए स्पेन वोमेन की जो टीम है ये मैं यहाँ पे नहीं लिखा हूँ, पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ रिसेंट टाइम में ये जो है I think कि चार मैचेस खेल के आए हैं 2022 में। चार में से चार मैच हारे हैं, ये एक भी मैच नहीं जीत पाई है स्पेन की जो टीम है। तो थोड़ी सी वीक ही मान के चले, बट कुछ कुछ ऐसे प्लेयर हैं जिन पे पूरा फोकस करना है जो कि आपके लिए एक अच्छे रहेंगे। जो इनके कैप्टन है टीम के एलेक्स फाउलर जो है ये इंटरनेशनल के चार मैचेस खेल चुके हैं और चार में से एक सौ इकतालीस रन, हाई स्कोर फोर्टी। लास्ट के चार मैचेस आप देखेंगे, वैसे चार ही मैच ये खेले हैं, ज़्यादा मैचेस अभी टी ट्वेंटी के इन लोगों ने नहीं खेले हैं। तो आप देखेंगे बयालीस, चौवालीस, उनतीस, छत्तीस, तो अच्छे हैं, बिल्कुल टीम में रहने चाहिए। उसके बाद आएंगे जसप्रीत ग्रांग कोर, जो कि आप देखेंगे कि दो मैचेस में ओपन किए थे, अब बाकी दो मैचेस में जो है थोड़ा नीचे आए थे, चार छः किए थे। बल्लेबाजी से तो उतना कुछ खास नहीं कर पाए थे, बट गेंदबाजी पूरे कर रहे थे, तीन विकेट लिए थे चौदह में, वैसे चौदह मैचेस ये खेल चुके हैं, चौदह में से चौदह रन है। और बाकी आप देखेंगे हाई स्कोर ग्यारह, स्ट्राइक रेट ट्वेंटी एट का। बाकी चार इनिंग्स में पाँच पंद्रह ओवर की गेंदबाजी करके तीन विकेट लिए हैं। यहाँ पे चौदह के जगह ये चार होने चाहिए, ये गलती से चौदह हुए हैं, चार ही मैच खेले हैं, चार में से चौदह रन बनाए हैं और पंद्रह ओवर की गेंदबाजी के तीन विकेट लिए। तो एक अच्छे ऑप्शन है, आप इनको अगर सीबीसी भी ट्राई करना चाहे तो बिल्कुल कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं एमी ब्राउन करेरा की, तो ये एक अच्छे प्लेयर है। देखिए ये आपको नंबर नंबर तीन पे आते दिख जाएंगे, यानी कि वन डाउन आते दिख जाएंगे। बल्लेबाजी भी अच्छी खासी कर लेते हैं और चार चार ओवर की गेंदबाजी आप देखेंगे तो सारे मैचेस में दिए हैं। तो ये जो है आपके लिए एक अच्छी पिक रहेगी, आप इनको सीबीसी भी ट्राई कर सकते हैं।
बाकी ये प्लेयर जो है ये I think ये इंग्लैंड से भी, इंग्लैंड में जो क्लब होते हैं यॉर्कशायर क्लब से, ये वहाँ से पहले खेलते थे, अभी ये स्पेन आ गई है। तो आप इनको जो है बिल्कुल अच्छे लेवल के खिलाड़ी, आप इनको सी बी सी बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। स्पिनर मुझे एक इस टीम में एक ही दिख रहे हैं, वो है राइट आर्म ऑफ स्पिनर उसवा साई, जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। मैं कहूँगा कि ये स्पिनर को बहुत अच्छी हेल्प है, तो आप इनको सी बी सी डायरेक्टली करके जाएंगे। आप देखेंगे कि चार ही मैच वैसे इन लोगों ने खेले हैं, दो मैचेस में ओपन भी किए थे और दो मैचेस में जो है नंबर चार और पाँच पे आए थे। चार चार ओवर की सारी गेंद जो है मैचेस में गेंदबाजी की है, तो इंपॉर्टेंट बनेंगे। चार मैचेस छत्तीस रन और पूरे ओवर करके चार विकेट लिए हैं, तो सी बी सी के एक बेस्ट ऑप्शन है। अब देखिए ये प्लेयर जो है पहली बार जो है स्पेन के तरफ से टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस खेलेगी, नियोमी हिलमन बेरजो। अब इनका जो है रोल ये मुझे कहीं से पता नहीं पल, चल पाया है। अगर ये स्पिनर होता तो मैं हंड्रेड परसेंट आपको कहता कि आप टीम में ट्राई कर लो, बट जो 2022 में जो अंडर 16 के जो 16 ओवर के मैचेस हुए हैं, तो इन्होंने ये हमसायर जूनियर से खेली है। ये मैचेस जो है, ये तीन मैचेस जो है हमसायर जूनियर से खेले हैं। यहाँ पे आप देखेंगे तो अड़तालीस बाईस जीरो, तो अच्छे खासे रन भी बना रहे हैं और आप देखेंगे तो पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर रहे थे। आपको ऑलराउंडर सेक्शन में मिल जाएंगे, आपके लिए गेम चेंजर पिक रहेगी, आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि ये इंग्लैंड के जो क्लब है वहाँ से खेल के आए हैं, तो आप समझ सकते हैं किस लेवल के खिलाड़ी है। वहीं इंग्लैंड में जो ये खेले हैं दो हज़ार बाईस में चालीस ओवर के मैचेस, आप देखेंगे इनमें चालीस ओवर के मैचेस में एक ओवर, एक बॉलर के आठ ओवर बनते हैं, बट इनको जो है चार चार ओवर की गेंदबाजी दी गई। तो आप समझ लीजिए कि यहाँ पे ये चार नहीं तो दो ओवर आपको दे सकती है और रन तो ऐसे अच्छे खासे बना रहे हैं। तो ये आपके लिए एक अच्छी पिक रहेगी, बिल्कुल आप ट्राई कर लेना है जीएल में। बाकी मुस्कान नसीब की बात कर ले तो 2022 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के तीन मैचेस खेले हैं, तीन मैचेस में बारह रन, हाई स्कोर दस करा था, ज़्यादा उतना कुछ खास नहीं किए हैं। इनके जो विकेट कीपर बल्लेबाज है आप देखेंगे तो नंबर पाँच और नंबर नौ पे आते हैं। बाकी आप देखेंगे एक मैच में बल्लेबाजी ही नहीं आई, बहुत ही नीचे बल्लेबाजी करते, तीन मैचेस में से आठ रन आठ हाई स्कोर इनका रहा है, तो उतना कुछ खास स्टेट नहीं है। बाकी प्लेयर जो है हिफ्सा भट्ट, इनका भी आप देखेंगे एक ही मैच खेले हैं, एक मैच में पाँच रन ही है। वानिया आरिफ मलिक की बात कर ले तो वानिया आरिफ मलिक जो है ये बॉलिंग करती है, ये आपको तीन मैचेस में जो है चार ओवर की गेंदबाजी दिए हैं, चार विकेट लिए, तो बॉलिंग उतनी नहीं करती है, बट एक मैच में ये तीन विकेट लिए थे, तो आप ट्राई कर सकते हैं। राबिया मुश्ताक की बात कर ले तो आप देखेंगे कि सारे फास्टर बॉलर भरे पड़े हैं। दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में तीन मैचेस खेले हैं, जहां पे चार ओवर की गेंदबाजी का विकेटलेस इकोनॉमी बहुत ही ख़राब रही है। जैनब इकबाल की बात कर ले तो 2022 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के चार मैचेस खेले हैं, जहां पे विकेटलेस गए हैं। आप देख सकते हैं कितने कितने ओवर डाले हैं, इकोनॉमी बहुत ही ख़राब रही है। राबिया अहमद इकबाल की बात कर ले तो राबिया इकबाल अहमद ठीक ठाक बॉलिंग कर लेती है, चार में से जो है दस पॉइंट तीन ओवर की गेंदबाजी तीन विकेट लिए, इकोनॉमी इनकी भी ख़राब रही है। बाकी पायल चिंगोला आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक हो सकती है। देखिए इनका जो मुझे स्टेट्स मिला है ये डाउटफुल है, मैं कह नहीं सकता, बट इनका जहाँ पे लिखा हुआ था ये आपको बैटिंग सेक्शन में मिल जाएंगे। आपको एस एल दोनों में ट्राई कर लेना है। Left arm orthodox left hand बल्लेबाज, ये इनका रोल है। बट ये मैं क्यों यहाँ पे नहीं लिखा हूँ, क्योंकि ये डाउटफुल है, ये खिलाड़ी है भी या नहीं। देखिए ये पहले जो है ना इंडिया में खेलती थी, आई थिंक कि मुंबई या कि ये किसी जो है जो है यहाँ पे खेलती थी 2018-19 में। अभी ये स्पेन चली गई है, तो वहाँ पे जो रिसेंट टाइम में कितने मैचेस खेले हैं, क्या किए हैं, ये नहीं मिल पाया स्टेट्स। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, हो सकता है ये आपके लिए गेम चेंजर डिफरेंशियल पिक हो सकती है। मैं ज़्यादा वैसे रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि क्या पता, क्योंकि ये जो सात विकेट जो है ना, सात जो पाँच मैचेस में जो है, दो मैचेस में इन्होंने बॉलिंग ही नहीं की थी, तीन मैचेस में ही ये इन्होंने सात विकेट लिए थे। बट ये वही प्लेयर है या नहीं है, ये कहना मुश्किल है। अब आप जीएल में खेल रहे हो तो बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि आपके लिए एक डिफरेंशियल गेम चेंजर हो सकती है, क्योंकि बैटिंग सेक्शन में एक ही प्लेयर है जो कि अच्छे खासे है, बाकी सारे एक लेवल के प्लेयर है जिनको आपको लेने का भी दिल नहीं करेगा। बाकी आप देखेंगे यहाँ पे तो इनके टीम से जो इनके मेन जो निकल के आ रहे हैं, जिनको आपको टीम में बिल्कुल रखने चाहिए, वो रहेंगे ई फाउलर, जो कि इनके टीम के कैप्टन है, ओपन करेंगे, बहुत अच्छे खिलाड़ी है। जेक रांग बिल्कुल अच्छे प्लेयर है, एमी ब्राउन और उसवा शाहिद, ये चार प्लेयर जो है इनके मेन जो है इनके रोल जो रहेंगे, मैच अगर इनको जीतना है तो ये चार प्लेयर का मेन रोल रहेगा। बाकी यहाँ से नाओमी हिलमन जो न्यू आए हैं, ये भी आपके लिए एक अच्छी खासी पिक रहेगी। बाकी प्लेयर सारे एवरेज से है, आप जिसको देख सकते हैं कि अच्छी खासी बॉलिंग कर रहे हैं, आप उनको ही टीम में ट्राई करेंगे, बाकी आप इग्नोर करके जा सकते हैं। जैसे राबिया अहमद इकबाल ठीक ठाक चॉइस है, आप इनको टीम में ट्राई कर सकते हैं। बाकी और वैसे मुझे वानिया आरिफ मलिक, ये दो प्लेयर बॉलिंग सेक्शन से मुझे ठीक लगे, बाकी और वैसे मुझे कोई खास पिक नहीं दिख रही है। बाकी यहाँ से बात कर ले तो इटली वोमेन की, तो इटली वोमेन की जो टीम है लास्ट के पाँच में से पाँच मैचेस जीत के आ रही है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और शारोन मिठावेन जो हाई सिलेक्टेड जा रहे हैं, बट कैप्टनसी लोग इनको नहीं कर रहे हैं, बट आई थिंक ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है दोनों टीमों में से सैरोन विथांजे, जो एक सीबीसी के बेस्ट ऑप्शन निकल के आ रहे हैं। आप इनको आंख बंद करके सीबीसी ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि ये ओपन कर रहे हैं प्लस चार ओवर की गेंदबाजी आपको दे रहे हैं। इस मैच में आई थिंक इनको चोट लगी थी, रिटायर आउट हो गए थे, तो बॉलिंग नहीं किए थे, बट बाकी मैचेस में आप देखेंगे तो अच्छी खासी बॉलिंग की है। और दस मैचेस में दो सौ चौंसठ रन, हाई स्कोर सिक्सटी फोर का, तीन हाफ सेंचुरी, आठ इनिंग्स में अट्ठाईस ओवर की गेंदबाजी के दस विकेट लिए। तो आप समझ सकते हैं इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बिल्कुल आपके टीम में रहने चाहिए। अब जो है डिलाइशा नानायकारा की बात कर ले तो ये राइट आर्म ऑफ स्पिनर है, यहीं पे तो इनका इंपॉर्टेंस बढ़ गया है। आप इनको टीम में बिल्कुल ट्राई करेंगे, सीबीसी भी ट्राई कर लेंगे, क्योंकि पिच के हिसाब से स्पिनर गेम में आने चाहिए और स्पिनर तीन से चार विकेट भी ले जाए या फिर पाँच विकेट भी इवन ले जाए तो आपको चौंकने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये स्पिन को अच्छी खासी मदद करेगी मेरे हिसाब से, क्योंकि रिसेंट टाइम में जो मैचेस हुए हैं स्पिन को अच्छी खासी मदद हुई है। ये आपको मिल जाएगा बॉलिंग सेक्शन में, ये इनका भी सिलेक्शन आई थिंक कि कम है या ये देख लेना है, बट लोग सीबीसी इनको कम करेंगे, आप डायरेक्टली इनको सीबीसी कर लेंगे। दस मैचेस में वैसे तीन ही विकेट है, बट इकोनॉमी शानदार है। और आप देखेंगे तो लास्ट के तीन पाँच में से जो है तीन मैचेस में इन्होंने ओपन किए हैं, बाकी दो मैचेस में बहुत नीचा है, बट खिलाड़ी शानदार है, बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए। इनके जो विकेट कीपर बल्लेबाज है ये आपके लिए एक ठीक ठाक पिक रहेगी, क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग टीम से आती है, तो आप समझ सकते हैं कि ये आपको कैचिंग प्लस स्टंपिंग के पॉइंट दे सकते हैं, क्योंकि सामने की टीम I think कि थोड़ा सा इन लोगों से वीक है, इटली के टीम से थोड़ा सा वीक है, तो ये आपको स्टंपिंग कैचिंग दे देंगे, तो आप इनको ही लेके चलिएगा तो बेस्ट रहेगा। सडेले मलवेट्टे की बात कर ले तो सडेले मटेला दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के आठ मैचेस खेले हैं, जहाँ पे विकेट जीरो लिए हैं, नाइन पॉइंट वन ओवर की गेंदबाजी की हैं, तो ज़्यादा बॉलिंग नहीं करते हैं और पाँच रन बनाए, तो ज़्यादा उतना कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, बट नंबर तीन पे एक मैचेस में आए थे, दो मैचेस में, बाकी मैचेस में जो है बहुत लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी कर रहे हैं। चतुरा का महालेज महामलेज की बात कर ले तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए। नम, चार नंबर चार से पाँच नंबर पर आपको बल्लेबाजी दे देंगे, प्लस पूरे ओवर की गेंदबाजी आपके लिए एक सीबीसी के बेस्ट ऑप्शन है। पाँच मैचेस में 104 रन, हाई स्कोर 45 का, अब पाँच विकेट भी लिए, इकोनॉमी शानदार रही है, तो बिल्कुल आपको टीम में रखने हैं, सीबीसी भी ट्राई कर लेने हैं। दिशाइनी समारा विक्रमाई की बात कर ले तो 2022 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में जो 2022 में इन्होंने तीन ही मैचेस खेले, बाकी जो है I think कि 2021 में खेले थे आठ मैचेस में 107 रन नौ विकेट, तो ये भी खिलाड़ी आपके लिए अच्छी रहेगी, बिल्कुल आठ मैचेस में नौ विकेट ले रहे हैं, इकोनॉमी शानदार, तो आप समझ सकते हैं आपके लिए I think कि इनका सिलेक्शन कम ही होंगे, तो आप इनको बिल्कुल ट्राई कर लेना। इन लोगों के जो बॉलर ऑलराउंडर टाइप के खिलाड़ी लग रहे हैं, आप इन लोगों को जो है सी बी सी ट्राई कर लेने हैं जीएल में। बाकी एमेलिया बर्ट्रम की बात कर ले तो पहली बार जो है ये टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के मैचेस खेलेंगे। वैसे 2022 में जो है 35 ओवर के मैचेस खेल के आ रहे हैं, जहां पे आप देखेंगे छः मैचेस में इक्यावन रन और सात विकेट लिए भी लिए हैं। बट क्या है ऑलराउंडर सेक्शन में जो इतने सारे प्लेयर है, आप किसको लोगे किसको नहीं लोगे, बहुत कन्फ्यूजन है। तो ई बैटरम भी आपके लिए जीएल गेम चेंजर पिक रहने वाले अगर खेलते हैं तो आप इनका भी ध्यान रखिएगा। बाकी गायत्री बाटोगोड़ा की बात कर ले तो जो है बहुत ही हाई सेलेक्टेड जा रहे हैं, बहुत ही नंबर छः सात पे बल्लेबाजी करते हैं, उतना कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। नौ मैचेस में इकतालीस रन, हाई स्कोर दस का, और आप देखेंगे हाई सेलेक्टेड जा रहे हैं, बैटिंग सेक्शन में मिल जाएंगे, मुझे उतने खास नहीं लगा। वैसे सारे प्लेयर आपको उसी तरीके देंगे। सोनिया टोफेली भी हाई सेलेक्टेड जा रहे हैं, आप देखेंगे तीन ही मैच खेले हैं, छः रन, छः जो हाई स्कोर रहा है उनका छः ही रहा, तीन मैचेस में छः रन है, नंबर आठ पे बल्लेबाजी किए थे, दो मैचेस में जो है बल्लेबाजी करने का मौका नहीं मिला, ये भी हाई सेलेक्टेड जा रहा है I think. निमेश अशुरमंगी की बात कर ले तो 2022 में जो है तीन मैचेस खेले हैं, जहाँ पे नौ ओवर की गेंदबाजी के एक विकेट लिए हैं। खिलाड़ी ट्राइबल रहेंगे, तीन तीन ओवर की गेंदबाजी यानी कि लगभग पूरे ओवर की गेंदबाजी कर रहे थे, एक मेडन भी इनके नाम है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ये भी आपके लिए अच्छी पिक हो सकती है। अनुषा लैंडेज की बात कर ले तो I think ये भी ठीक ठाक I think ये भी जो है तीन मैचेस में रन जीरो है, ये इनका भी I think कि सिलेक्शन एवरेज ही है। आप ट्राई करना चाहते हैं तो मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा कि तीन मैच में इनको कुछ करने का मौका ही नहीं मिला, तो ट्राई करने का बात ही नहीं बनता। देखिए यहाँ पे जो ट्राई करने के लायक रहेंगे वो किरणदीप कौर रहेंगे। अब देखिए क्या है सीन, 2022 में दो मैचेस खेले हैं, जीरो भी जीरो ही है, ना ही बॉलिंग किया है ना ही कुछ। बट इनके रोल पे जो है मुझे लगता है कि अगर पार्ट टाइम बॉलिंग कर जाए, जैसे कि स्पिन को यहाँ पे अच्छी खासी मदद है, तो हैरान होने की बात नहीं है। किरणदीप कौर आपके लिए गेम चेंजर पिक रहेगी। अगर आप ट्राई करना चाहते हैं ट्राई कर सकते हैं, बट बॉलिंग करेगी या नहीं ये कहना मुश्किल है। अब ये एज ए बैट्समैन ही खेलती है या क्या है, क्योंकि इनके स्टेट्स इनके अलावा मेरे पास कुछ नहीं है। अब एक प्लेयर जो डब्लू सेरेना सेरेना रह गए, इनके स्टेट्स मेरे पास अवेलेबल नहीं है और I think कि लास्ट टाइम तक भी अवेलेबल इनके नहीं होंगे, क्योंकि मैंने अपने हंड्रेड परसेंट दे दिया हूँ, इसके कहीं पे भी स्टेट्स अवेलेबल नहीं हुए। अगर आपको कहीं से मिल रहे हैं तो अच्छी बात है, आप बिल्कुल अगर अच्छे लगे तो आप ट्राई कर सकते हैं। बाकी अब चलते हैं हम अपनी डेमो टीम में। देखिए डेमो टीम में मैंने जो स्ट्रॉन्ग टीम का विकेट कीपर है, जो कि आपको नंबर तीन से चार पे आके बल्लेबाजी भी दे देते हैं, तो इस कारण से मैं एम रत्नायके के साथ गया हूँ। देखिए यहाँ पे आप देखेंगे तो आप अगर जो है इनको अगर छोड़ दे ई फाउलर के अलावा आप सारे प्लेयर को देखेंगे, ये नंबर पाँच छः पे बल्लेबाजी, ये आठ नंबर पे बल्लेबाजी, ये जो है तीन मैचेस की दो मैचेस खेले हैं, इनको बल्लेबाजी ही नहीं मिली है। एम नसीम भी नंबर छः सात पे बल्लेबाजी, एच बट भी नंबर सात आठ पे बल्लेबाजी। तो ये लोग जो है ये सारे एवरेज से प्लेयर है, आप जिसको लेना चाहते हैं ले सकते हैं। बट जिसका मेरे पास स्टेट्स हैं बट डाउटफुल है, जो मुझे मिले हैं लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है, जो मुझे 2018-19 के स्टेट्स मिले हैं, पाँच मैचेस में जो है सात विकेट लिए हैं, तो मैं इसे बस तुक्के के तौर पे ले रहा हूँ। बाकी आपको सेफ जाना है तो आप इन दोनों के साथ ही जा सकते हैं। अगर आप किसी को ट्राई भी करना चाहते हैं तो मैं ये कहूँगा तो जीप बाटागोड़ा इन लोगों से, ये जितने प्लेयर है इन लोगों के जो प्लेयर है इनसे सबसे जो है पहले ये इनकी बल्लेबाजी आ सकती है। और इनके अलावा जो वीक टीम है, मुझे लग रहा है कि वीक टीम के जो बल्लेबाजी है उनकी थोड़ी सी आप जा सकते हैं डेप्थ में, क्योंकि इनके जो है चांस है कि ये लोग विकेट दे दे, इस कारण से आपको एम नसीम या एच बट ट्राई करने चाहिए, ये बेस्ट रहेगा क्योंकि इन लोगों की बल्लेबाजी आ सकती है, बट इनकी टीम थोड़ी सी स्ट्रांग है तो हो सकता है कि ये आपको नौ से दस विकेट से भी जो है ये मुकाबला विन कर जाए। तो इस कारण से इन लोगों की बल्लेबाजी आएगी भी इटाली की या नहीं, ये कहना मुश्किल है, इसलिए आप इनके ही लेके चलेंगे तो बेटर रहेगा। मैं अभी फ़िलहाल के लिए एम नसीब या एच बट में से आप जिसको देख ले स्टेट वाइज जो पहले बल्लेबाजी कर रहे हैं आप उनको ले सकते हैं। अभी मैं फ़िलहाल के लिए एम नसीम के साथ जा रहा हूँ। यहाँ से एस विथंजे जो कि ओपन करेंगे प्लस चार ओवर की गेंदबाजी देंगे, सी बी सी के एक बेस्ट ऑप्शन। सी महले जो कि चार से पाँच नंबर पर बल्लेबाजी कर लेंगे और आपको चार ओवर की गेंदबाजी भी।
भी एक अच्छे ऑप्शन है, आपको तीन चार नंबर पे ये भी बल्लेबाजी दे देते हैं और बॉलिंग भी कर लेते हैं। डी समारा विक्रमा भी एक गेम चेंजर पिक, मैं कहूँगा कि अगर I S मलावट्टा को आप ले रहे हैं तो उससे बेस्ट ऑप्शन मुझे डी समारा विक्रमा लग रहा है। तो आप डी समारा विक्रमा अगर पहले गेंदबाजी आ जाती है तो मैं यहाँ से जो है इन दोनों में से किसी एक को छोड़कर मैं डी समारा विक्रमा को लेने की कोशिश करूँगा। इवेंट की हो सकता है मैं चारों प्लेयर को ले लूँ, बट ऐसा नहीं होगा, मैं एक प्लेयर यू सईद को नहीं छोड़ूंगा। क्यों? क्योंकि ये ऑफ स्पिनर बॉलर है, इसलिए मैं इनको ले रहा हूँ। और लास्ट के तीन मैचेस में I think कि ये ओपन भी एक दो मैचेस में किए हैं, ये है। बाकी ए ब्राउन करेरा एक बहुत ही अच्छे लेवल के खिलाड़ी है, ये भी छोड़ना एक रिस्की रहेगा। तो मैं अभी फ़िलहाल के लिए ये दो प्लेयर के साथ जा रहा हूँ। अब देखिए एन हिलमन भी एक गेम चेंजर पिक, जय करांगोर भी एक अच्छी पिक, ई बटराम भी अच्छी पिक। तो ऑलराउंडर सेक्शन सारे प्लेयर एक साथ भी आपको खेलते दिख सकते हैं और सारे प्लेयर अच्छे हैं। आप जीएल में बिल्कुल एक एक करके ट्राई कर सकते हैं। बाकी मैं अभी यहाँ से ए ब्राउन करेरा जो कि अच्छे मुझे लगे और you Saeed, ये मैं जो स्पिनर है इस कारण से मैं इनको ले रहा हूँ और यहाँ से एस वाले या सी महालेज के साथ जा रहा हूँ। यहाँ से एन आसुन मना जो हमारे जो है एक अच्छी पिक रहेगी, बिल्कुल मैं टीम में ले रहा हूँ। यहाँ से आप इन दोनों में से किसी एक को ही लेने की कोशिश करेंगे, डब्लू आरिफ मलिक या आर अहमद इकबाल। मैं डब्लू आरिफ मलिक के साथ गया हूँ। यहाँ से डी नयन करा जो कि ओपन भी कर चुके हैं कुछ मैचेस में और एक स्पिनर का एडवांटेज है, मैं स्पिनर के साथ जा रहा हूँ। यहाँ से के कोर जो आपके लिए एक गेम चेंजर पिक रहेगी, क्योंकि ये भी आपको जो है ये जो दिखा रहे हैं ना ड्रीम इलेवन वाले की ये फास्टर है, बट I think ये स्पिनर बॉलर है। अगर स्पिनर है तो आपके लिए एक अच्छी गेम चेंजर पिक हो सकती है। डब्लू सेरेना के मुझे स्टेट्स नहीं मिले हैं, अगर आपको कहीं से मिले हैं, अगर आपको कुछ अच्छे स्टेट्स अगर दिख रहे हैं इनके तो आप टीम में ट्राई कर लेंगे। अगर हो सकता है कि ये स्पिन बॉलिंग कर जाए तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो अभी फ़िलहाल के लिए जो हमारी टीम जो है यहाँ से कुछ इस प्रकार से है। यहाँ पर जो हमारी जो सी रहेगी और बिना सोचे समझे हमारी एस विथ एच सी रहेगी। बी सी मैंने डी नाइन करा को दिया क्योंकि ये स्पिन बॉलिंग कर रही है, प्लस कुछ मैचेस में ओपन भी किए हैं, लास्ट के पाँच मैचेस जो है तीन मैचेस में ओपन किया, इस कारण से मैं इनको ले रहा हूँ। बाकी अदर ऑप्शन में आप सी बी सी की बात कर ले तो यहाँ से जो है A Brown, you Saeed, C महालेज और यहाँ से इवन की और किसी ऑलराउंडर को आप ले रहे हैं तो सारे प्लेयर ऐसे हैं जिनको आप बी सी ट्राई कर सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल के लिए जो हमारी सी एस वर्सेज के साथ गई है, अभी सी डी नयनकरा के साथ गई है। तो मेरी जो है इस तरह से अभी डेमो टीम है, बाकी फाइनल टीम जो है वो आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दी जाएगी, इसलिए आपको टेलीग्राम में जुड़ना जरूरी है। टेलीग्राम का लिंक आपको मिल जाएगा हमारे डिस्क्रिप्शन में और टॉप के कमेंट में। उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे तरीके से समझा पाया हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, उम्मीद करता हूँ कि मैं आपको अच्छे से समझा पाया हूँ।